नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची में 21 अप्रैल को इंडिया गठबंधन की न्याय उलगुलान महारैली। इंडिया गठबंधन के दलों ने रांची के प्रभात तारा मैदान में 21 अप्रैल को होने वाली उलगुलान न्याय महारैली के लिए ताकत झोंक दी है। महारैली को लेकर इंडिया गठबंधन के दल साझा मुहिम चला रहे हैं। गठबंधन ने इस महारैली में पाँच लाख से ज़्यादा लोगों के पहुँचने का दावा किया है। इस रैली में इंडिया गठबंधन के आला नेताओं का जुटान होगा। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि यह रैली परिवर्तन का शंखनाद करेगी। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि यह रैली ऐतिहासिक होगी। बता दें, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी, तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव, दीपांकर भट्टाचार्य, संजय सिंह और अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल, नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला सहित कई नेताओं ने रैली में शामिल होने को लेकर अपनी सहमति दे दी है। इसके साथ ही महाराष्ट्र से शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट से प्रियंका चतुर्वेदी रैली में शामिल हो सकती है। इधर कांग्रेस के प्रभारी गुलाम अहमद मीर और राज्यसभा सांसद नासिर हुसैन शनिवार को ही झारखंड पहुँच रहे हैं। जैक बोर्ड मैट्रिक रिजल्ट नब्बे फीसदी विद्यार्थी इस बार सफल। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने शुक्रवार को मैट्रिक परीक्षा 2024 का रिजल्ट जारी कर दिया है। परीक्षा में नब्बे पॉइंट तीन नौ फीसदी विद्यार्थी सफल हुए हैं। हालाँकि पिछले साल पंचानवे पॉइंट चार सात फीसदी का तुलना में रिजल्ट में करीब पाँच फीसदी की गिरावट हुई है। रिजल्ट स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग के सचिव उमा शंकर सिंह ने जारी किया है। इस बार इंदिरा गांधी आवासीय स्कूल हजारीबाग की छात्राओं ने पहले तीन स्थानों पर कब्जा कर परचम लहराया है। इस स्कूल की ज्योत्सना ज्योति को चार सौ छियानवे अंक के साथ स्टेट टॉपर बनी है। वहीं इस बार रिजल्ट के मामले में पूर्वी सिंहभूम अव्वल रहा है, जबकि देवघर पिछड़ी है। शीर्ष स्थान हासिल करने वाले बच्चों में अधिकांश किसान और शिक्षक के बेटे बेटियाँ हैं। लोहार को एसटी की सूची से हटाने पर कोर्ट ने मांगा जवाब। लोहार जाति को एसटी सूची से बाहर करने के खिलाफ दायर याचिका पर शुक्रवार को झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। हाई कोर्ट ने इस मामले में केंद्र और राज्य सरकार को छह सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने खतियानी लोहार लोहरा जनजाति समाज के अध्यक्ष अतीत कुमार की याचिका पर सुनवाई करते हुए यह निर्देश दिया है। झारखंड में बिजली संकट, राज्य समेत रांची में फिर से बिजली संकट उत्पन्न हो गया है। यह समस्या शुक्रवार दोपहर से शुरू हुई है, क्योंकि टीवीएनएल की एक यूनिट से उत्पादन ठप हो गया है। इस कारण सिर्फ एक यूनिट से 140 मेगावाट बिजली मिली है, वहीं दूसरी से 140 मेगावाट बिजली की कमी हो गई है। इससे राज्य के कई क्षेत्रों में लोड शेडिंग की स्थिति उत्पन्न हो गई। गर्मी में लोगों को बिजली की आंख मिचौली से रूबरू होना पड़ा है। इस समस्या का समाधान सेंट्रल पावर एक्सचेंज से अतिरिक्त बिजली लेकर आपूर्ति को सामान्य करने का प्रयास किया है। बता दें, राज्य में इक्कीस सौ से बाईस सौ मेगावाट की बिजली की मांग बढ़ी है, जबकि सामान्य दिनों में सत्रह सौ से अठारह सौ मेगावाट बिजली की मांग रहती है।
Jharkhand को नशा मुक्त करने के लिए सरकार से मांगी योजना। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को यह बताने को कहा है कि सूबे को नशा मुक्त करने के लिए उसके पास क्या योजना है, नशा का कारोबार रोकने के लिए अब तक क्या कदम उठाए गए हैं। शुक्रवार को स्वतः संज्ञान लिए मामले की सुनवाई करते हुए अदालत ने राज्य के गृह सचिव, डीजीपी, डीजी, सीआईडी और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को प्रतिवादी मानते हुए सात मई तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने केंद्र एवं राज्य की इंटेलिजेंस एजेंसी को संयुक्त रूप से अभियान चलाकर Jharkhand में ड्रग्स की खरीद फरोख्त पर रोक के लिए कार्रवाई करने को कहा है। सुनवाई के दौरान अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि खूंटी जनजातीय जिला है, जिले को अफीम का बड़ा उत्पादक क्षेत्र बताया जाता है। यह स्थिति किसी भी सभ्य समाज के लिए स्वीकार करने योग्य नहीं है। Jharkhand में येलो अलर्ट जारी। राजधानी समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में 20 से 22 अप्रैल तक गर्मी बढ़ने की चेतावनी जारी की गई है। इस दौरान रांची का अधिकतम तापमान 40 डिग्री के करीब पहुँचने की संभावना है, जबकि न्यूनतम तापमान भी 26 डिग्री के करीब पहुँच सकता है। राज्य के कोल्हान, उत्तरी छोटा नागपुर के बोकारो और धनबाद तथा संताल परगना के जिलों में अगले तीन दिनों के दौरान उष्ण लहर चलने के येलो अलर्ट जारी किए गए हैं, जबकि 22 से मौसम में बदलाव के अनुमान के साथ दक्षिणी भाग में गरज के साथ हल्की बारिश और कहीं-कहीं वज्रपात होने का येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने राज्य के लोगों को पूर्वानुमान के मुताबिक उष्ण लहर से बचने के जरूरी एडवाइजरी भी जारी किए हैं। रांची में पिछले 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान में करीब तीन डिग्री की वृद्धि हुई है। बिहार शिक्षक भर्ती की रद्द परीक्षा 10 से 12 जून तक। बिहार लोक सेवा आयोग ने शुक्रवार को संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। आयोग की ओर से जारी कैलेंडर के अनुसार तीसरे चरण की रद्द शिक्षक भर्ती परीक्षा 10 से 12 जून के बीच होगी। तीसरे चरण के माध्यम से सतासी हज़ार सात सौ चौहत्तर शिक्षकों की भर्ती पहली से बारहवीं तक होनी है। सभी वर्गों के लिए अलग अलग सीट निर्धारित है। बता दें कि 15 मार्च को शिक्षक भर्ती परीक्षा का पेपर लीक होने से इसे रद्द करना पड़ा था। इस परीक्षा के लिए पाँच लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। वहीं तीसरे चरण की शिक्षक बहाली परीक्षा का परिणाम 10 जुलाई तक जारी करने का लक्ष्य भी बीपीएससी ने रख लिया है। देवघर एम्स कैंपस में 4.47 एकड़ में बनेगा केंद्रीय विद्यालय। Jharkhand के देवघर एम्स कैंपस में केंद्रीय विद्यालय खुलेगा। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे द्वारा हाई कोर्ट में पीआईएल के बाद राज्य सरकार ने शपथ पत्र दायर कर केंद्रीय विद्यालय निर्माण के लिए भूमि का ब्यौरा उपलब्ध करा दिया है। इसके साथ ही एम्स के समीप रामूडीह गाँव के गर्ल्स हॉस्टल में अस्थायी तौर पर केंद्रीय विद्यालय खोलने को भी राज्य सरकार तैयार हो गई है। बता दें, सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने राज्य सरकार के साथ हुए एमओयू के अनुसार एम्स में बिजली, पानी, सड़क के साथ साथ एम्स में नौकरी करने वाले डॉक्टर, नर्स व अन्य कर्मी के बच्चों के लिए केंद्रीय विद्यालय की जमीन मुहैया कराने में राज्य सरकार के स्तर से देरी पर हाईकोर्ट में पीआईएल दायर किया था। इसके बाद हाई कोर्ट ने राज्य सरकार को कई बार इन सुविधाओं को जल्द मुहैया कराने का निर्देश दिया था। हाई कोर्ट के कड़े रुख के बाद राज्य सरकार ने एम्स के लिए पूर्व से चिन्हित 4.47 एकड़ भूमि पर केंद्रीय विद्यालय निर्माण की विभागीय प्रक्रिया पूरी कर शपथ पत्र 19 अप्रैल को दायर कर दिया है।
चुनाव तैयारियों में शिथिलता बर्दाश्त नहीं, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी। लोकसभा चुनाव की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। तैयारियों में कोई शिथिलता और बहानेबाजी नहीं चलेगी। गर्मी धूप लग रही तो माथे पर गमछा लगाए और क्षेत्र भ्रमण कर निरोधात्मक कार्रवाई सुनिश्चित करे। निर्वाचन कार्य की तैयारी में बेहतर परिणाम चाहिए। उक्त बातें झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कही है। वे शुक्रवार को गढ़वा समाहरणालय में पलामू लोकसभा क्षेत्र के गढ़वा जिले में अब तक की गई तैयारियों की समीक्षा कर रहे थे। बता दें, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने अवैध शराब की बिक्री एवं आवाजाही पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का निर्देश दिया है। उन्होंने संपूर्ण जिला क्षेत्र के साथ साथ बॉर्डर क्षेत्र के प्रखंड एवं थाना क्षेत्रों में सघन छापेमारी एवं जांच अभियान चलाकर संलिप्त आरोपियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। सुदेश महतो ने सरकार पर बोला हमला। चाईबासा के गांधी मैदान में आजसू पार्टी का सिंहभूम लोकसभा स्तरीय ग्राम प्रभारी सम्मेलन आयोजित किया गया। सम्मेलन को संबोधित करते हुए आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने राज्य सरकार के नीतियों की जमकर आलोचना की है। सुदेश महतो ने कहा है कि साढ़े चार साल से सत्ता का सुख भोग रहे झारखंड मुक्ति मोर्चा लोकसभा चुनाव में जनता के सामने विकास का कोई एक उदाहरण पेश करने की स्थिति में नहीं है और न ही इनके पास राज्य के प्रमुख विषयों पर कई सोच अथवा स्पष्ट विचार हैं। लोगों की भावनाओं को कुरेद कर राजनीति करना ही जेएमएम की मंशा रही है। लोकसभा चुनावों में करारी हार के लिए जेएमएम और कांग्रेस दोनों को तैयार रहना चाहिए। वहीं आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा की राजनीति का इतिहास पलट कर देख लीजिए, इनमें कहीं झारखंडियों को भला करने की मंशा नहीं दिखेगी। धन्यवाद।